कि नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि बिटकोईन गोल्ड बिटकोईन गोल्ड बिट्रक सक्षेंचे डिलिस्टेड हो चुका है अगर आपके पास बिट्रक से बाइनन्स अक्षेंच पर कैसे करें जब पर इसके उपर आपको जाना है वालट के आपके आपके पास आपको यहां पर राइट साइड वाले जो रैड कलर का देख रहा विड्रा यहां पर आपको क्लिक करना जैसे यहां पर आप क्लिक करेंगे तो यहां से आप ट्रांसफर कर सकते हैं और बाइनस एक्सेंज में बैलेंस पर क्लिक करेंगे और यहां पर आप टाइप करेंगे बी यहां पर आपको एंड्र्स करना है तो गबराने के जुरूत नहीं जब भी कोई कोई डिलिष्ट हो जाता है किसी भी एक्षेंज पर अगर वो एवलेबल है दूसरी एक्षेंज पर तो आप आप ट्रांसफर कर सकते हैं इस प्रोसेजर को फोलो करकर यहां पर अमाउंट लिखिया आप 2.17 ठीक है जैसे यहां पर 2.17 आप अमाउंट लिखेंगे और आपको एड्रस है जिस एड्रस पर आपको कोई सेंड करना है कोई भी कोई हो बिट कोई गोल्ड नहीं कोई भी कोई जब दिलिष्ट होता है और यहां पर आपको क्लिक करना है उसके बाद विड्रा बीटीजी क्वांट क्वांटिटी डालना है आपको और एड्रस डालना विड्रा है और ग्रीन वाला जो सिग्नल देख रहे हैं वो डिपोजिट का है तो इस तरह से आपको कोईंट ट्रांसफर कर सकते हैं किसी भी एक्षेंज के उपर और यहां पर बिट्कोईंट गोल्ड आप देख रहे हैं जीरो जीरो है भी टोटल बैलेंस इन ओडर और जो ए तो आपका जो अमाउंट वो इस एड्रस पे चला जाएगा तो जैसे क्लिक करेंगे एक एमेल आएगा आपको यूर विड्रावल 2.17 इस सब्मिटेड तो इमेल वरिफिकेशन आएगा आपके अकाउंट में तो वहां पर आपको उसको वेरिफाई करना है और वेरिफाई कर गऑए यहां से वो जो कौईन वो टरंफ भर जाएगा जैसे आप पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का कंफर्मेशन सक्शस्पल हो जायागा फिड़रावल कंफर्मेशन या उसके अंदर आपका ये ट्रांसफर हो जाता है एक से दो गंटे के अंदर ट्रांसफर हो जाता है तो आप फिर वहां पर चेक कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से दोस्तों बिटकोइन गौल्ड का जो वालट है बाने शक्षेंस पर चेक कर सकते हैं यहां पर आप देख रहे हैं कि 2.169 और उसका जो रेट होता है बिटकोइन गौल्ड का 26 डॉलर है करेंट आज के हिसाब से ठीक है तो इस तरह से बिटकोइन गौल्ड है यह इसी भी कोईन को एक एक्षेंज से दूसरी एक्षेंज में ट्रांसफर कर सकते हैं अगर कोईन वहां पे डिलिस्ट हो जाता है तो इससे आपका जो फंड हो भी बचा रहेगा और जो आपका रेट है जब उसका रेट इंक्रीज हो तो आप अपना प्रोफिट वहां से निकाल सकते हैं दूसरी एक्षेंज पर ट्रांसफर करने के बाद ठीक है और जब आपका प्रोफिट निकलता रहे तो आपको कोईन को होल्ड नहीं करना है कभी भी सैल करते रहना है इस तरह से जो ट्रेडिंग आप देख रहे हैं काफी कोईनों की ट्रेडिंग हो चुकी यहां प सकते हैं ग्राफ अभी डाउन है और जो ट्रेडिंग वोल्यूम है वह भी इसका कम हो रखा है और बाइनस एक्षेंज पर आने वाले टाइम में इसका जो वोल्यूम है वह बढ़ेगा ठीक है 40 डॉलर के असपस जाने की संभावना है पूरी-पूरी ठीक है दोस्तों तो इ झालड़ेगा Music